जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform Dev competition classes में। तो दोस्तों आज जो है हम एक नया टॉपिक अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने जो है तीन टॉपिक जो है अभी तक फिनिश कर लिए। पहला टॉपिक जो हमने यहाँ पे कंप्लीट किया वो हमने कंप्लीट किया था अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। उसके बाद जो दूसरा टॉपिक हमने कंप्लीट किया था वो हमने कंप्लीट किया पेयर फॉर्मेशन यानी युग्म गठन, ठीक है। और इसके बाद जो तीसरा टॉपिक जो हमने अभी रिसेंटली फिनिश किया वो था हमारा कोडिंग एंड डी कोडिंग, ठीक है। तो ये तीन टाइप टॉपिक जो है हमने काफ़ी अच्छी तरीके से जो है इनको पढ़ा और जो है समझा। अब दोस्तों आप इन तीन टॉपिक से रिलेटेड जो है क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, आप कहीं भी इन क्वेश्चन में नहीं फंसेंगे, ठीक है, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आज जो है हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं यहाँ पर, जिसका नाम है यहाँ Direction and Distance, ठीक है, Direction and Distance. अब दोस्तों ये जो टॉपिक है हमारा Direction and Distance, तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, ये आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इसको हिंदी में बोलते हैं दिशा और दूरी, ठीक है, दिशा और दूरी, ठीक है, यानी यहाँ पर हमसे जो है दिशा और दूरी से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैंने बता रहा था कि चाहे आप किसी भी एग्जाम की जो है प्रिपरेशन कर रहे हो, BANK हो, SSC हो, रेलवे हो, UPP हो या कोई भी एग्जाम हो जिसमें आपकी Reasoning जो है पूछी जाती हो, यहाँ पर जिस क्वेश्चन जो होते हैं वो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये क्लास जो है आपके हर एग्जाम के लिए बेनिफिशियल रहेगी। अब दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि अभी जो हम क्लास यहाँ पे चला रहे हैं वो UPSI और SSC GD स्पेशल चला रहे हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें UPSI और SSC GD की, UPSI और SSC GD की, तो देखिए दोस्तों UPSI में जो है इस टॉपिक से कम से कम दो या तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, UPSI की दोस्तों अगर बात करें। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे SSC GD की, ठीक है, SSC GD की, तो यहाँ पर SSC GD में जो है एक से दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं। तो आप देख सकते हैं ये भी टॉपिक जो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर जो है हम आपसे डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर इस में टॉपिक में जो है टोटल कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, टोटल कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ दोस्तों टोटल जो है नाइन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, कितने नाइन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये नाइन टाइप कौन से होते हैं, हमने तो कभी नाइन टाइप देखे ही नहीं है, है ना। आप सोच रहे होंगे हमने तो कभी नाइन टाइप देखे ही नहीं कि जो है कितने कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं नाइन टाइप के। तो देखिए जब हम क्वेश्चन आपको कराएंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये नाइन टाइप यहाँ पर कौन कौन से बनते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें SSC GD की, ठीक है, SSC GD की, तो देखिए SSC GD की अगर आप तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर, तो आपको जो है पूरे नौ के नौ टाइप नहीं पढ़ने हैं, तो यहाँ पर आपको फोर टाइप पढ़ने हैं, ठीक है। जो मैं यहाँ पर पहले फोर टाइप डिस्कस करूँगा वही टाइप आपको जो है पढ़ने हैं।
और अगर आप तैयारी कर रहे हैं UPSI की, ठीक है, UPSI की, तो दोस्तों आपको जो है यहाँ पर नौ के नौ टाइप पढ़ने हैं, क्योंकि दोस्तों अभी तक जो है UPSI में यहाँ से टोटल आठ टाइप जो है पूछे जा चुके हैं और इसका जो नौवां टाइप है वो फिलहाल अभी तक जो है UPSI में नहीं पूछा गया है। अब दोस्तों नौवां टाइप जो हमारा बना है वो कौन सा है, वो हमारा है कोडेड डायरेक्शन का, ठीक है, कोडेड डायरेक्शन। फिलहाल देखिए हम उस टाइप को भी पढ़ेंगे क्योंकि हमें पता नहीं हो सकता है इस साल जो है वो टाइप आपके में पूछ लिया जाए, क्योंकि आपके एग्जाम का जो लेवल है वो दिन पर दिन थोड़ा सा बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे UPSI के लिए पूरे नौ टाइप पढ़ेंगे, ठीक है, पूरे के पूरे यहाँ पर हम नौ टाइप पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब इस टॉपिक को जो है हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर जो है आपने यहाँ पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। नीचे रेड कलर का जो है सब्सक्राइब बटन होगा, आप उसको जो है क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें, जिससे जो है हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए, ठीक है। अब दोस्तों चलते हैं यहाँ पर अपने टॉपिक पर। तो यहाँ पर देखिए जो है हमें डायरेक्शन, देखिए आप बचपन से ही जो है डायरेक्शन के बारे में सुनते आए होंगे, दिशाओं के बारे में कि कौन-कौन सी दिशाएं होती हैं। तो देखिए चार तो आपको दिशाएं पता हैं कि कौन-कौन सी दिशाएं हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ठीक है। ये दिशाएं तो सभी को पता होंगी, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, ठीक है। ये दिशाएं तो सभी को पता होंगी, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। अब देखिए जब भी हम दिशाओं को पे, किसी पेपर पर जो है प्रेजेंट करते हैं, किसी पेपर पर ड्रॉ करते हैं, तो हमारा जो ऑर्डर रहता है दिशाओं को रिप्रेजेंट करने का वो हमेशा ये रहता है, ठीक है। आप देखिए किसी भी मैप को देख लीजिए या किसी भी नक्शे को, जैसे इंडिया हो गया, वर्ल्ड हो गया, या किसी भी चीज़ को देख लीजिए, तो वहाँ पर जो है आपका जो पूरब हमेशा होता है वो होता है राइट साइड में, ठीक है। जो हमारा देखिए राइट साइड होगा, जो हमारा दायां भाग होगा, जो हमारा दायां हाथ होगा, उस दायां तरफ हमारे क्या होंगे, पूरब होता है, ठीक है। दाएं तरफ पूरब होता है और बाएं तरफ हमारा क्या होता है, पश्चिम होता है, ठीक है। यानी हमारा दायां क्या होगा, पूरब होगा, हमारे बाएं की तरफ क्या होगा, पश्चिम होगा। और जो ऊपर होता है वो क्या होता है, उत्तर, और नीचे क्या होता है हमारा, दक्षिण, ठीक है। तो इन चार डायरेक्शन बारे में तो सभी को पता था दोस्तों। इसके अलावा जो है हमारी चार डायरेक्शन और होती हैं जिन्हें हम सब डायरेक्शन बोलते हैं, ठीक है। चार डायरेक्शन और होती हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, सब डायरेक्शन बोलते हैं या उप दिशाएं बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। अब ये उप दिशाएं देखिए कौन कौन सी होती हैं। अब देखिए ये है पूरब और दक्षिण के बीच, ठीक है, पूरब और दक्षिण के बीच, यानी ये दिशा हमारी हो जाएगी दक्षिण पूर्व, ठीक है, दक्षिण पूर्व, इसको बोलेंगे हम ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो ये हो गई हमारी दक्षिण पूर्व। अगर इंग्लिश की बात करें तो इसे बोलेंगे हम साउथ ईस्ट, ठीक, साउथ ईस्ट ही बोलेंगे। अच्छा, ये जो दिशा है हमारी दक्षिण और पश्चिम के बीच, इसको क्या बोलेंगे हम, दक्षिण पश्चिम, ठीक है, इसको बोलेंगे हम दक्षिण पश्चिम, यानी इंग्लिश में बोलेंगे हम साउथ वेस्ट, ठीक है। और ये जो दिशा है हमारी उत्तर पश्चिम के बीच में, इसको क्या बोलेंगे हम, पश्चिम उत्तर या उत्तर पश्चिम, आप कुछ भी बोल लीजिए, ठीक है, पश्चिम उत्तर। तो इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे हम, वेस्ट नॉर्थ, वेस्ट नॉर्थ या नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। और ये दिशा देखिए हमारी क्या है, उत्तर और पूर्व के बीच की, तो इसे हम बोलेंगे उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व यानी नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट। जैसे आपने सुना भी होगा पूर्वोत्तर रेलवे, ठीक है, तो ये है उत्तर पूर्व। अब दोस्तों इसे चाहे उत्तर पूर्व बोलें चाहे पूर्व उत्तर बोलें, बात एक ही है, ठीक है, चाहे नॉर्थ ईस्ट बोलें या ईस्ट नॉर्थ बोलें, साउथ ईस्ट बोलें या ईस्ट साउथ बोलें, एक ही बात है, ठीक है। अब दोस्तों अगर देखिए हम बात करें, यहाँ पर दो टर्म यूज होते हैं हमारे, एक होता है हमारा बायां मोड़, ठीक है, एक होता है हमारा बायां मोड़ और एक होता है हमारा दायां मोड़, ठीक, एक होता है हमारा बायां मोड़, एक होता है हमारा दायां मोड़, ठीक है। अब दोस्तों इन बाएं दाएं मोड़ देखिए क्या होते हैं, जैसे कि हमें ये चार दिशाएं दी गई हैं, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, ठीक है। इसको बोलेंगे हम, बाएं को बोलेंगे लेफ्ट और दाएं को बोलेंगे हम राइट, दाएं को बोलेंगे हम राइट, ठीक है। अब दोस्तों अगर यहाँ पर जो है हमें, यहाँ पर हमें बाएं और दाएं इनके डिसाइड करने हो तो हम दोस्तों कैसे डिसाइड करेंगे, ठीक है, हम कैसे डिसाइड करेंगे। तो देखिए जो हमारा उत्तर है, ये उत्तर है ऊपर। अब अगर इसके हम बाएं और दाएं की बात करें, ठीक है, इसके और बाएं और दाएं की बात करें, तो देखिए जो उत्तर होता है इसके बाएं और दाएं जो होते हैं वो हमारे अकॉर्डिंग होते हैं, ठीक है। जो हमारा दायां होगा वो इसका दायां होगा, जो हमारा बायां वो इसका बायां, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हमारा दायां क्या है, ये हमारा दायां है, तो ये हो गया इसका दायां यानी राइट साइड, और ये है हमारा बायां यानी इसका बायां, ये हो गया, ठीक है, यानी लेफ्ट साइड, ठीक है, लेफ्ट साइड हो गया। अब दोस्तों अगर हम दक्षिण दिशा के दाएं और बाएं डिसाइड करें, दक्षिण दिशा के, तो दक्षिण दिशा के दाएं और बाएं देखिए क्या हो जाएंगे, दक्षिण दिशा के दाएं बाएं, तो देखिए जो हमारा राइट होता है, जो हमारा दायां होता है वो इसका बायां बन जाएगा, और जो हमारा बायां होता है वो इसका दायां बन जाएगा, यानी ये जो है अपोजिट होते हैं। देखिए ये हमारा बायां है, ये हमारा दायां है, तो इसका ये क्या बन जाएगा, बायां, ये इसका बन जाएगा बायां यानी लेफ्ट, और ये हमारा है बायां, तो ये इसका बन जाएगा दायां यानी राइट, ठीक है, दायां यानी राइट, ठीक है। तो अब दोस्तों ये आ, आ, ईस्ट बचा हमारा। अब ईस्ट का देखिए दायां और बायां क्या होता है, ईस्ट का दायां और बायां, तो ईस्ट का जो दायां और बायां होता है, तो देखिए ईस्ट अगर हम इस डायरेक्शन में देख रहे हैं, ईस्ट डायरेक्शन हमने इसको मान लिया, तो ये ऊपर की जो दिशा होगी वो हमारी क्या होगी, बाएं, और नीचे की दिशा क्या होगी हमारी, दाएं, ठीक है। यानी ये ऊपर वाली दिशा हमारी क्या होगी, बाएं, बायां, और नीचे की वाली दिशा क्या होगी हमारी दायां, ठीक है, यानी राइट। तो ये हो गया हमारा पूर्व दिशा के बाएं और दाएं। अब दोस्तों हम बात करते हैं हमने पश्चिम की दिशा की ओर, ठीक है, पश्चिम दिशा के दाएं और बाएं क्या होंगे। तो देखिए पश्चिम दिशा के दाएं और बाएं क्या होंगे, पश्चिम दिशा के, तो पश्चिम दिशा के जो दाएं और बाएं होंगे, जैसे हम अब देख रहे हैं पश्चिम दिशा की ओर, तो यहाँ जो ऊपर वाला भाग होगा वो क्या हो जाएगा दायां, और नीचे वाला भाग क्या हो जाएगा हमारा बायां, यानी ये ऊपर वाला भाग हो जाएगा हमारा दायां यानी राइट साइड, और ये हो जाएगा हमारा बायां यानी लेफ्ट साइड, ठीक है, लेफ्ट साइड। तो दोस्तों ये है हमने दाएं और बाएं कुछ डिसाइड किए। तो यहाँ पर जो हमने इन डायरेक्शन के दाएं और बाएं डिसाइड किए वो हमने अपने आप को खुद को जो है यहाँ पर इमेजिन करके जो है दाएं बाएं यहाँ पर डिसाइड किए हैं, ठीक है। अब दोस्तों कभी-कभी होता क्या है कि ये दाएं और बाएं कभी-कभी हमको कंफ्यूज कर देते हैं, ठीक है, कभी-कभी हमको कंफ्यूज कर देते हैं। जैसे कि आपको जो है, आप जो है उत्तर पूर्व दिशा में जा रहे हैं, ये हमारी डायरेक्शन कौन सी है, उत्तर पूर्व, ठीक, उत्तर पूर्व दिशा में आप जा रहे हैं। अब दोस्तों आपसे कहा गया कि आप दाएं मुड़िए, ठीक है, आपसे कहा गया आप दाएं मुड़िए। तो दोस्तों आप यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं कि इसका दायां जो होगा ईस्ट होगा, इसका दायां जो है साउथ ईस्ट होगा, या इसका दायां जो है साउथ होगा, ठीक है, यानी ईस्ट होगा, पूर्व होगा, या फिर दक्षिण पूर्व होगा, या फिर दक्षिण होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आपके इस कंफ्यूजन का जो है आज हमेशा के लिए जो है समाधान इसका करते हैं। अब आज के बाद आपको कभी भी दाएं और बाएं मुड़ने में कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों जो है ये फिगर आप बना लीजिए, आप ये फिगर बना लीजिए, और इस फिगर को बनाने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, अगर बनाना चाहें तो बना लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए ये है हमारा बायां और ये है हमारा दायां। अब दोस्तों आपने जो है दो और दिशाओं के बारे में सुना होगा, एक होती है हमारी घड़ी की दिशा यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और एक आपने सुना होगा घड़ी की विपरीत दिशा यानी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। एक आपने सुना होगा घड़ी की दिशा, घड़ी की दिशा, और एक आपने सुना होगा घड़ी की विपरीत दिशा, ठीक है, घड़ी की विपरीत दिशा, ठीक है, घड़ी की विपरीत दिशा। अब दोस्तों घड़ी की दिशा और घड़ी की विपरीत दिशा तो सबको पता होंगी, ये होगी क्लॉकवाइज और ये होगी एंटी क्लॉकवाइज, ठीक, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो इस फिगर को जो है थोड़ा सा हम रफ कर रहे हैं। अब देखिए हमने यही फिगर फिर से बनाया, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, ठीक है, ये फिगर हमने बनाया। अब देखिए हमें जो है घड़ी की दिशा और घड़ी की विपरीत दिशा बहुत अच्छी के तरीके से पता है कि घड़ी किस दिशा में चलती है, ठीक है। तो घड़ी देखिए किस दिशा में चलती है, घड़ी हमारी ये दिश, इस दिशा में चलती है ऐसे, ठीक है। यानी तो अगर हम नॉर्थ का दोस्तों घड़ी की दिशा देखें तो क्या हो जाएगी ये, ईस्ट की क्या हो जाएगी ये, साउथ की क्या हो जाएगी ये, और वेस्ट की क्या हो जाएगी ये। तो ये हो गई हमारी घड़ी की दिशाएं, ठीक है। अब दोस्तों ये जो घड़ी की दिशाएं होती हैं यही हमारे दाएँ मोड़ होते हैं, ठीक है। ये जो घड़ी की दिशा होती है यही हमारा दायां मोड़ होता है। अगर दोस्तों आपसे दाएँ मुड़ने को कहा जाए, ठीक है, अगर आपसे दाएँ मुड़ने को कहा जाए तो आप घड़ी की दिशा में एग्जैक्ट 90 डिग्री दाएँ घूम जाएंगे। कितना? 90 डिग्री, ठीक है। अगर आपको कोई स्पेशल एंगल नहीं दिया गया है और आपसे सिर्फ दाएँ मुड़ने को कहा जाए तो आप घड़ी की दिशा में जो है 90 डिग्री घूम जाएंगे। अब देखिए ये एक पर्सन जो है जैसे नॉर्थ की तरफ जा रहा था, अब इसकी जो है हमें घड़ी इसके दाएं मुड़ना है, ठीक, इससे हमें दाएं मुड़ना है। तो हमने क्या बताया, दाएं क्या होता है, घड़ी की दिशा में 90 डिग्री, ठीक है, घड़ी की दिशा में 90 डिग्री। देखिए घड़ी की दिशा ये है हमारी, तो ये इसका जो हो गया दायां, ठीक है, ये इसका दायां हो गया। तो इसका दायां क्या हो गया दोस्तों, ईस्ट। ये डायरेक्शन कौन सी है, ईस्ट। अच्छा, ईस्ट का दायां क्या हो जाएगा, ईस्ट का दायां हो जाएगा साउथ, ईस्ट का दायां साउथ, और साउथ का दायां क्या हो जाएगा दोस्तों, साउथ का दायां हो जाएगा वेस्ट, ठीक है, साउथ का दायां वेस्ट, और वेस्ट का दायां क्या हो जाएगा हमारा नॉर्थ, ठीक है, वेस्ट का दायां क्या हो जाएगा हमारा नॉर्थ, यानी उत्तर का दायां क्या हो जाएगा पूर्व, पूर्व का दायां क्या हो जाएगा दक्षिण, दक्षिण का दायां क्या हो जाएगा पश्चिम, और पश्चिम का दायां क्या हो जाएगा उत्तर, ठीक है। तो ये है हमारे दाएं मोड़, ठीक है। और हमारे बाएं मोड़ दोस्तों क्या होंगे, घड़ी की विपरीत दिशा में हम 90 डिग्री मुड़ना मुड़ने को क्या कहेंगे हम, बायां मोड़, ठीक है। तो अगर आपसे बाएं मुड़ने को कहा जाए तो आप घड़ी की विपरीत दिशा में मुड़ जाइए। देखिए इसकी विपरीत दिशा ये है, इसकी विपरीत दिशा ये है, इसकी विपरीत दिशा ये है, और इसकी विपरीत दिशा ये है, ठीक है। तो ये है हमारे बाएं मोड़, ठीक है। तो आज से आप जो है दाएं और बाएं मोड़ में कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे दोस्तों। अगर आपसे दाएं मुड़ने को कहा जाए तो आप घड़ी की दिशा में जो है 90 डिग्री घूम जाइए, और अगर आपसे बाएं मुड़ने को कहा जाए तो आप घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घूम जाइए, ठीक है। अब दोस्तों ये जो घड़ी की दिशा और घड़ी की विपरीत दिशा होती है इन्हीं को कहते हैं, देखिए घड़ी की दिशा को हम बोलते हैं दक्षिणावर्त, ठीक है, घड़ी की दिशा को हम बोलते हैं दक्षिणावर्त, और घड़ी की विपरीत दिशा को हम बोलते हैं वामावर्त, ठीक है, वामावर्त। क्योंकि एग्जाम में जो है क्वेश्चन इन्हीं दो जो है टर्म से आता है कि आपको वामावर्त घूमने के लिए कह सकता है या दक्षिणावर्त घूमने के लिए कह सकता है। तो दक्षिणावर्त का मतलब क्या होता है, घड़ी की दिशा, और वामावर्त क्या होता है, घड़ी की विपरीत दिशा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप नोट कर लीजिएगा, यहाँ पर इस फिगर को भी बना लीजिएगा और ये चीज़ तो आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। इसका तो स्क्रीनशॉट ले ही चुके हैं आप।
अब दोस्तों हम चलते हैं थोड़ा सा आगे। तो देखिए हमने यहाँ पर ये वाला फिगर आपसे पूछा था कि जैसे व्यक्ति कोई है उत्तर पूर्व दिशा में जा रहा है और उससे जो है दाएं मुड़ने को कहा जा रहा है, तो व्यक्ति किस डायरेक्शन में जाएगा, वेस्ट व्यक्ति जो है ईस्ट में जाएगा, साउथ ईस्ट में जाएगा या साउथ में जाएगा। तो देखिए दाएं मुड़ने को हमने आपको क्या बताया कि दाएं मुड़ना जब भी हमसे कहा जाएगा तो हम एग्जैक्ट 90 डिग्री जो है घड़ी की दिशा में घूम जाएंगे, ठीक है, 90 डिग्री घड़ी की दिशा में। अब देखिए क्या ये इसकी 90 डिग्री घड़ी की दिशा है? नहीं, ये इसकी 90 डिग्री घड़ी की दिशा नहीं है, और ना ही इसकी ये 90 डिग्री घड़ी की दिशा है, ठीक है। तो इसकी 90 डिग्री घड़ी की दिशा कौन सी है? ये वाली, ठीक है। यानी उत्तर पूर्व में जब कोई व्यक्ति जा रहा है और उसको अगर दाएं मोड़ना है तो वो कहाँ जाएगा? साउथ ईस्ट में, ठीक है। अब ये दिशा कौन सी जा रही है, किस दिशा में जा रहा है? साउथ ईस्ट में, यानी दक्षिण पूर्व में, ठीक है। तो उत्तर पूर्व का 90 डिग्री, उत्तर पूर्व का दायां क्या हो जाएगा? घड़ी की दिशा में 90 डिग्री, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप बाएं और दाएं में जो है कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। तो अब दोस्तों चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पर, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पर। दोस्तों हमने आपको क्या बताया कि यहाँ पर टोटल जो है 9 टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। टोटल यहाँ पर 9 टाइप के क्वेश्चन हमारे बनते हैं। तो यहाँ पर जो है हम सबसे पहले अपना डिस्कस करेंगे टाइप फर्स्ट, ठीक है, टाइप फर्स्ट, टाइप फर्स्ट, ठीक है, टाइप फर्स्ट का पहला क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पर जो है आपके सामने एक स्क्रीन पर क्वेश्चन आ रहा होगा, तो उस क्वेश्चन को देखिए क्या है वो क्वेश्चन। तो देखिए ये क्वेश्चन है आपका कि एक व्यक्ति उत्तर की ओर जा रहा है, 100 मीटर चलने के बाद वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और 50 मीटर चलता है, ठीक है। फिर वह दाएं मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, अंत में वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। अब वह व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, ठीक, अब वह व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, यह है आपका टाइप फर्स्ट। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, इसकी लैंग्वेज को समझिएगा कि ये क्या कह रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए पहले क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति कहाँ जा रहा है, उत्तरी दिशा में जा रहा है। अब देखिए उत्तर कहाँ होता है हमारा, ऊपर की तरफ, तो इसको हमने ऊपर चला दिया, ठीक है, ऊपर की तरफ चला दिया। कितना जा रहा है ये ऊपर की तरफ, 100 मीटर, ठीक है, 100 मीटर चलाइए। अब दोस्तों 100 मीटर चलने के बाद यह अपने दाईं ओर मुड़ा, ठीक। अब हमने दोस्तों आपको बताया था कि दायां मोड़ क्या होता है, घड़ी की दिशा में आपको 90 डिग्री घूमना है। तो इसकी घड़ी की दिशा क्या होगी, ये, ठीक है, ये इसकी घड़ी की दिशा होगी। तो यहाँ से ये 90 डिग्री यानी ईस्ट की तरफ ये मुड़ेगा। कितना चल रहा है यहाँ से, 50 मीटर, ठीक है। यहाँ से मुड़ने के बाद ये 50 मीटर चलता है। हमने मान लिया ये बिंदु ए था, ये बिंदु बी है और ये बिंदु सी है। अब ये बिंदु सी पर पहुंच गया। अब दोस्तों उसके बाद देखिए क्या कहा गया है, फिर से वह दाईं ओर मुड़ता है, ठीक। अब यहाँ से वो फिर से दाईं ओर मुड़ता है। अब देखिए यहाँ दायां क्या होगा, घड़ी की दिशा इसकी ये होगी और घड़ी की विपरीत दिशा ये। तो दाएं मुड़ना है तो घड़ी की दिशा में हम मुड़ेंगे, तो ये इसका है दायां, और कितना चल रहा है ये 100 मीटर, तो यहाँ से फिर यह 100 मीटर चल रहा है, ठीक है। अब ये पहुंच गया बिंदु डी पर, ठीक है, ये बिंदु डी है। अब दोस्तों आगे क्या कहा गया है कि अंत में वह अपने बाईं ओर मुड़ता है। अब यहाँ से दोस्तों वो अपने बाईं ओर मुड़ेगा। अब देखिए इसका बायां क्या होगा, अब देखिए इसका दायां क्या है, ये घड़ी की दिशा है दाएं, ये है दायां, और बायां क्या है, घड़ी की विपरीत दिशा ये वाली, तो बायां इसका होगा ये, ठीक है। ये अपने बाएं मुड़ा और कितना चल रहा है, 20 मीटर, ठीक है, 20 मीटर, 20 मीटर चल रहा है। अब हमसे पूछा गया है कि ये डायरेक्शन कौन सी है, अब वह किस दिशा में जा रहा है। तो दोस्तों ये वाली दिशा देखिए कौन सी है, ये वाली दिशा, तो ये दिशा देखिए क्या होती है हमारी, ये दिशा होती है हमारी पूर्व, ठीक है। ये दिशा हमारी क्या होती है, पूर्व, यानी कि वह व्यक्ति जो है अब कहाँ जा रहा है, पूर्व दिशा में, ठीक है, पूर्व दिशा में जा रहा है। और उसने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, उत्तर दिशा में, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे ये वाली डायरेक्शन पूछी गई थी, यानी लास्ट डायरेक्शन हमसे पूछी गई है कि व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा बेसिक तरीका, ठीक है, ये हमारा हो गया बेसिक तरीका क्वेश्चन को सॉल्व करने का। हमने फिगर बनाया, जैसे जैसे कहा गया वैसे वैसे हमने फिगर बनाया, और ये लास्ट डायरेक्शन में देखा हमने कि व्यक्ति किधर जा रहा है, ये डायरेक्शन कौन सी है, तो ये डायरेक्शन कौन सी होती है, पूरब, ठीक है। तो ये पूर्व दिशा में जो है जा रहा है। अब दोस्तों ये हो गई हमारी टू जी स्पीड, ठीक है। जब हम टू जी के ज़माने में जी रहे थे तो वो हो गई ये वाली स्पीड हमारी। अब दोस्तों आज जो हम जी रहे हैं वो हम जी रहे हैं फाइव जी की स्पीड में, ठीक है। आज जो हम नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं वो फाइव जी का नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं। तो अब इस क्वेश्चन को हम टू जी की स्पीड से नहीं लगाएंगे, ठीक है। हम कैसे लगाएंगे, फाइव जी की स्पीड से, ठीक है। तो अब देखिए हम आपको इसके लिए चलते हैं फाइव जी की स्पीड पर। तो फाइव जी स्पीड में देखिए क्या होगा, देखिए जैसे व्यक्ति ने किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था, उत्तर दिशा में, ठीक है। व्यक्ति ने उत्तर दिशा में चलना प्रारंभ किया था और वह किधर पहले कहाँ मुड़ा, दाएं मुड़ा, ठीक है। पहले वह दाएं मुड़ा, उसके बाद वह फिर दाएं मुड़ा, उसके बाद वह फिर दाएं मुड़ा, और उसके बाद वह अंत में बाएं मुड़ा, अंत में वह बाएं मुड़ा। अब वो व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, यही तो हमसे पूछा गया है, ठीक है, ये हमसे पूछा गया। अब ये है हमारी फाइव जी स्पीड। तो यहाँ देखिए इसका आंसर हम कैसे देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर जितने बाएं हैं उतने दाएं आपस में कैंसिल हो जाएंगे। ध्यान से सुनिएगा क्या कह रहा हूं मैं, जितने बाएं हैं उतने दाएं यहाँ पर कैंसिल हो जाएंगे। अगर एक बायां है तो एक दायां और एक बायां कैंसिल हो जाएगा, ठीक। अगर दो बाएं हैं तो वो दो दाएं को आपस में कैंसिल कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक बायां है हमारा और एक दायां, तो एक बायां है तो एक दायां हमारा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जितने बाएं होंगे उतने ही दाएं को वो कैंसिल कर पाएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक बायां था तो एक दायां को उसने कैंसिल कर दिया, यानी आपस में दोनों कैंसिल हो गए। अब दोस्तों बचा क्या हमारा, बचा हमारा सिर्फ एक दायां।
ठीक, क्या बचा? एक दायां। तो दोस्तों हमें उत्तर दिशा से एक दाएँ मुड़ जाना है, ठीक, उत्तर दिशा से दाएँ मुड़ जाना है। अब दोस्तों उत्तर दिशा हमारी कहाँ है? यहाँ। और दायां क्या होता है? हमें घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घूमना है। तो घड़ी की दिशा में 90 डिग्री क्या हो जाएगा हमारा? पूर्व, ठीक है, क्या हो जाएगा? पूर्व। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा? पूर्व, ठीक है, पूर्व। तो ये दोस्तों हमारी हो गई फाइव जी स्पीड, ठीक है, कौन सी स्पीड हो गई? फाइव जी स्पीड ये हो गई हमारी। और ये कौन सी स्पीड थी हमारी? टू जी स्पीड, ठीक है। तो टू जी स्पीड से हमें सॉल्व नहीं करना है, हमें किस स्पीड से सॉल्व करना है? फाइव जी स्पीड से, ठीक है। इस, इस तरीके से आप जो है दो सेकंड में अपना आंसर दे सकते हैं, वो भी विदाउट पेन एंड पेपर, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ना तो आपको पेन की जरूरत है, ना ही आपको पेपर की जरूरत है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन आपको है क्वेश्चन पेपर में तो मिलेगा ही। अब वहां पर क्या करना है, आपको सिर्फ इतना करना है, जितने दाएं और बाएं हैं उस क्वेश्चन में काट देने हैं, ठीक है। जितने दाएं आपस में हैं, एक दायां है तो एक बायां कट जाएगा, ठीक, एक बायां है तो एक दायां कट जाएगा, दो बाएं हैं तो दो बाएं आपस में कट जाएंगे, और जो भी बच जाए उसी से जो है अपनी दिशा आपको निकाल लेनी है, ठीक है। तो इस टाइप को ध्यान से समझिएगा, ये टाइप क्या है। यहाँ पर जो है हमें प्रारंभिक दिशा दी गई है कि वो इस दिशा में जा रहा है, उसके बाद हमें कुछ बताया गया है कि वो दाएं मुड़ता है, बाएं मुड़ता है या कुछ भी करता है, और हमें लास्ट डायरेक्शन हमसे पूछी गई कि अब व्यक्ति वह किस दिशा में जा रहा है, ठीक है। या आपसे ये भी पूछ सकता है कि अब व्यक्ति का मुख किस दिशा में है, ठीक है, व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है या व्यक्ति का मुख किस दिशा में है। तो इस तरीके के लिए हम ये वाला तरीका अपनाएंगे, फाइव जी वाला, ठीक है, ये तरीका अपनाएंगे। तो सबसे पहले हमने आपको क्या बताया कि आप जो जिस दिशा में जा रहा है वो डायरेक्शन लिख लीजिए, उसके बाद जितने दाएं और बाएं मुड़ रहा है वो दाएं बाएं लिख लीजिए। अब जितने बाएं होंगे वो उतने ही दाएं को आपस में कैंसिल कर लेंगे, यानी यहाँ एक बायां था तो एक दायां कैंसिल हो गया, बचा क्या हमारा एक दायां, और उत्तर का एक दायां मुड़ना हमें, तो उत्तर का दायां मतलब घड़ी की दिशा में, तो घड़ी की दिशा में एक नब्बे डिग्री हमको मुड़ना है, तो ये क्या कौन सी डायरेक्शन आ गई, पूर्व डायरेक्शन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं आपको सेकंड क्वेश्चन पर लेके। तो आपने देखा कितने सिंपल क्वेश्चन है ये, ऐसे ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है हमारे जो कि विदाउट पेन एंड पेपर ही सॉल्व होंगे आपके, ठीक है। आपको जितने भी टॉपिक यहाँ पर हम कराएंगे उसमें 75% टॉपिक ऐसे होंगे जो कि विदाउट पेन एंड पेपर ही आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। अब देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज तो आप समझ गए होंगे, तो क्वेश्चन लिखने की जरूरत है नहीं हमें। अब हम थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में क्वेश्चन लिखते हैं, ठीक है। अच्छा, बायां और दायां ये समझ लीजिएगा, बाएं अगर है तो इसको लेफ्ट में बोलेंगे और दाएं है तो इसको राइट बोलेंगे, ठीक है। ये तो आप सभी जानते होंगे, इतना तो जो है इंग्लिश पढ़े ही हैं सब लोग। अब देखिए जैसे दूसरा क्वेश्चन हमें दिया गया है कि एक व्यक्ति जो है दक्षिण दिशा में जा रहा है, ठीक, एक व्यक्ति दक्षिण दिशा में जा रहा है, वो पहले लेफ्ट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है और फिर राइट मुड़ता है, और लास्ट में जो है आ, नहीं नहीं बस इतना ही मुड़ता है, ठीक है।
अब वो व्यक्ति जो है किस दिशा में जा रहा है, ये पूछा गया है हमसे, ठीक है। एक व्यक्ति दक्षिण दिशा में जा रहा है, पहले वो लेफ्ट मुड़ता है, उसके बाद राइट मुड़ता है, देन राइट मुड़ता है और लास्ट में फिर राइट मुड़ता है। अब व्यक्ति जो है किस दिशा में जा रहा है? तो दोस्तों हमने आपको क्या बताया कि जितने बाएं हैं उतने दाएं कैंसिल हो जाएंगे। तो देखिए लेफ्ट ये बायां ये दायां, ठीक है, आपस में कैंसिल हो गए, बचे क्या हमारे दो दाएं, ठीक है, क्या बचे, दो दाएं दो राइट बचे हैं। अब दो राइट का मतलब होता है दो बार नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ना, ठीक है, दो बार नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ना। तो चल किस दिशा में रहा था, दक्षिण, दक्षिण दिशा हमारी क्या है ये, हम नब्बे डिग्री दाएं मुड़ना है यानी घड़ी की दिशा में दो बार मुड़ना है। तो पहले नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में कहाँ हमें पहुंचाएगी, पश्चिम में, और दूसरी नब्बे डिग्री कहाँ पहुंचाएगी हमें, उत्तर में। यानी अब वह व्यक्ति जो है किस दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में जा रहा है, ठीक है। व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में, यानी नॉर्थ में, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा हो गया नॉर्थ। अब देखिए यहाँ पर दो राइट, देखिए इस चीज को ध्यान दीजिएगा, चाहे आपसे दो राइट कहा जाए या आपसे दो लेफ्ट कहा जाए, यानी चाहे आपसे दो दाएं मुड़ने को कहा जाए या आपसे दो बाएं मुड़ने को कहा जाए, आप कहाँ पहुंच जाएंगे, आप पहुंच जाएंगे अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। आप जिस दिशा में चल रहे होंगे उसकी अपोजिट डायरेक्शन में पहुंच जाएंगे, यानी विपरीत दिशा में उसके पहुंच जाएंगे, ठीक है। जैसे यह व्यक्ति देखिए कहाँ पहुंच चल रहा था, दक्षिण में चल रहा था, और जैसे ही इसने दो दाएं लिए, दो दाएं मुड़ा, ये कहाँ पहुंच गया, उत्तर में, ठीक है, ये कहाँ पहुंच गया, उत्तर में। अच्छा, दो दाएं की जगह अगर ये दो बाएं भी मुड़ता तो कहाँ पहुंच जाता, तब भी पहला दायां उसके बाद दूसरा दायां, तब भी ये उत्तर में ही पहुंचता। यानी <laughs> दो दाएं या दो बाएं का मतलब क्या होता है, अपोजिट डायरेक्शन, यानी विपरीत दिशा, ठीक है, विपरीत दिशा, जिस जिस दिशा में चल रहा होगा उसके विपरीत दिशा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर दो। अब दोस्तों हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन, तो देख रहे हैं कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर तीन, एक व्यक्ति जो है पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है, ठीक है, एक व्यक्ति पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है, वो है जो है पहले लेफ्ट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है एंड लास्ट में फिर राइट मुड़ता है। अब जो है व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, ठीक है, यानी व्यक्ति जो है पश्चिम दिशा में चलना प्रारंभ करता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है, उसके बाद दाएं मुड़ता है, फिर दाएं मुड़ता है, फिर दाएं मुड़ता है और अंत में वह फिर दाएं मुड़ता है। अब व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, तो दोस्तों देखिए एक लेफ्ट एक राइट यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, बचेंगे कितने हमारे, तीन राइट। कितने बचेंगे, कितने बचेंगे यहाँ पे, तीन राइट। अब देखिए तीन राइट का मतलब तीन बार हमें नब्बे डिग्री घूमना है घड़ी की दिशा में, ठीक है। तीन दाएं का मतलब होता है नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा, तीन बार हमें नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ना है। अब देखिए पश्चिम दिशा की ओर जा रहा था, जब तीन बार नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ेंगे तो ये पहला दायां तो उत्तर दिशा में, दूसरा दायां पूर्व दिशा में और तीसरा दायां दक्षिण दिशा में, यानी ये व्यक्ति कहाँ पहुंच जाएगा हमारा, दक्षिण दिशा में। अब इस व्यक्ति का जो मुख है वो कहाँ है, दक्षिण दिशा में, या फिर ये कहाँ चल रहा है, दक्षिण दिशा की ओर। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर देखिए तीन राइट हैं, कितने राइट हैं, तीन राइट। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जब हम पश्चिम दिशा की ओर चल रहे थे और हमने यहाँ पे तीन राइट लिए, कहाँ पहुंच गए, दक्षिण दिशा की ओर। अब दोस्तों इसको हम डायरेक्ट ये भी तो कह सकते थे कि तीन राइट की जगह हम एक लेफ्ट ले लें, तब भी तो हम दक्षिण में ही पहुंच जाएंगे, है ना। तो आपसे चाहे तीन राइट तीन राइट कहा जाए तो आप एक लेफ्ट ले लेंगे तब भी आपका आंसर वही आएगा, या आपसे तीन लेफ्ट कहा जाए तब आप क्या करेंगे, एक राइट ले लेंगे तब भी आपका आंसर वही आएगा। ठीक है, तो इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। फिलहाल इस चीज़ को आप रटिएगा मत, ठीक है, रट्टा मत लगाइएगा, जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे ही आप करिए, लेकिन ये जो है थोड़ा सा और शॉर्ट मेथड हो जाएगा आपको जो है क्वेश्चन सॉल्व करने का। हमने क्या बताया, तीन लेफ्ट का मतलब क्या होगा, एक राइट। जैसे हमें पश्चिम से ही तीन लेफ्ट चलना होता तो घड़ी की विपरीत दिशा में तीन बार नब्बे डिग्री हम मुड़ते, तो पहला नब्बे डिग्री दक्षिण में, दूसरा नब्बे डिग्री पूर्व में हमें ले जाएगा, तीसरा नब्बे डिग्री उत्तर में ले जाएगा। तो हमने क्या बताया आपको, तीन दक्षिण की, तीन बाएं मुड़ने की जगह आप एक दाएं मुड़ जाइए। ठीक है, एक दाएं मुड़ेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, घड़ी की जो है घड़ी की दिशा में नब्बे डिग्री, तो कहाँ पहुंच जाएंगे आप, उत्तर दिशा में, तब भी आपका उत्तर ही आएगा। चाहे आप तीन लेफ्ट मुड़ेंगे तब भी आपका उत्तर ही आएगा। ठीक है, तो ये होता है इसका मतलब। अब दोस्तों चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है कि एक व्यक्ति जो है उत्तर पूर्व दिशा में चल रहा है, उत्तर पूर्व दिशा में चल रहा है, वह जो है अपने दाएं मुड़ता है यानी राइट मुड़ता है, राइट मुड़ता है, राइट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है, राइट मुड़ता है एंड लास्ट में फिर से राइट मुड़ता है। अब जो है व्यक्ति वह किस दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कितने बाएं और कितने दाएं हैं, तो यहाँ पर देखिए एक लेफ्ट एक राइट, ये कैंसिल हो गए आपस में। अब बचे दोस्तों कितने, एक दो तीन चार, चार राइट यहाँ पर बचे हैं। ठीक, हमें चार बार दाएं मुड़ना है उत्तर पूर्व से। देखिए उत्तर पूर्व से जो हम, ये हमारी उत्तर पूर्व दिशा है और चार बार दाएं मुड़ना है यानी चार बार हमें नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ना है। तो देखिए पहला नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में दक्षिण पूर्व, दूसरा नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में दक्षिण पश्चिम, तीसरा नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में पश्चिम उत्तर और चौथा नब्बे डिग्री घड़ी की दिशा में उत्तर पूर्व। यानी व्यक्ति ने जिस दिशा में चलना प्रारंभ किया था वह व्यक्ति उसी दिशा में पहुंच जाएगा, उत्तर पूर्व दिशा में। ठीक है, उत्तर पूर्व में ही इसने चलना प्रारंभ किया था। ठीक है, तो यहां से आपको क्या समझ आया, तो यहां से हमें यह समझ आया कि चार राइट, चाहे आपसे चार राइट या चार लेफ्ट कहे, ठीक है, चार दाएं या फिर चार बाएं मुड़ने को जब भी आपसे कहा जाए तो इसका मतलब दोस्तों क्या होगा, इसका मतलब होगा सेम डायरेक्शन। इसका मतलब सेम डायरेक्शन, जिस दिशा में व्यक्ति चल रहा था उसी दिशा में वो चलेगा, यानी समान दिशा में। ठीक है, समान दिशा में।
ठीक है, तो ये होता है हमारा फोर राइट या फोर लेफ्ट का मतलब। ठीक है, व्यक्ति जिस दिशा में चल रहा है वो उसी दिशा में चलेगा। ठीक है, तो चार क्वेश्चन हो गए दोस्तों हमारे। अब जो है इसका हम लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number five, question number five. ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है कि एक व्यक्ति जो है दक्षिण पूर्व दिशा में चल रहा है, एक व्यक्ति दक्षिण पूर्व दिशा में चल रहा है, वो पहले राइट मुड़ता है, फिर लेफ्ट मुड़ता है, फिर लेफ्ट मुड़ता है एंड फिर लेफ्ट मुड़ता है, सॉरी एक लेफ्ट कम कर दीजिए, लेफ्ट मुड़ता है और वह जो है अब उत्तर दिशा में चल रहा है। ठीक है, अब वह उत्तर दिशा में चलने लगा। अब उत्तर दिशा में चलने के बाद फिर से वह जो है राइट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है एंड राइट मुड़ता है। अब जो है वह किस दिशा में चल रहा है? ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारा कि व्यक्ति ने दक्षिण पूर्व दिशा में चलना प्रारंभ किया, यहाँ से वो दाएं मुड़ा, बाएं मुड़ा और अंत में फिर बाएं मुड़ा और फाइनली वो किस दिशा में चलने लगा, उत्तर दिशा में। ठीक है, यहाँ से उत्तर दिशा में चलने लगा। अच्छा, उत्तर दिशा में चलने के बाद फिर से वह दाएं मुड़ा, बाएं मुड़ा और फिर दाएं मुड़ा। अब वह व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है? ठीक है, तो इस टाइप के देखिए क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, दक्षिण पूर्व में। अच्छा, व्यक्ति ने यहाँ पर देखिए कहाँ चल रहा है, उत्तर दिशा में। यहाँ पर व्यक्ति उत्तर दिशा में जा रहा है। तो देखिए इस दिशा से पहले जितने भी उसने दाएं या बाएं मोड़ लिए होंगे हमें उससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हमें उससे कोई भी मतलब नहीं है। यानी व्यक्ति फाइनली अब किस दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में जा रहा है। अब दोस्तों हमें यहाँ से जो है दाएं बाएं यहाँ पर इसके डिसाइड करने हैं। तो यहाँ पर देखिए बाद में वह दाएं मुड़ा पहले, फिर बाएं, तो दाएं बाएं कैंसिल हो गए। अब बचा क्या, राइट यानी एक दायां। तो उत्तर का एक दायां दोस्तों क्या होगा, उत्तर का दायां मतलब घड़ी की दिशा में नब्बे डिग्री एक बार, तो घड़ी की दिशा में नब्बे डिग्री मतलब पूर्व। तो ये जो है किस दिशा में चल रहा है, पूर्व दिशा में। ठीक है, ये किस दिशा में चल रहा है, पूर्व दिशा में। तो ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा कि पहले कोई भी दिशा हमको दी जाए और कितने भी दाएं बाएं मुड़ने के लिए हमसे कहा जाए, और अगर बीच में उसकी कोई दिशा दे दी जाए कि अब आप पूर्व दिशा में जा रहा है या पश्चिम दिशा में जा रहा है या दक्षिण दिशा में जा रहा है, तो हमें जो है उसके ऊपर जो है जितने भी राइट लेफ्ट होंगे हमें उनसे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है उससे नीचे जब वो चलेगा, उसके आगे चलेगा तो वो कितने दाएं बाएं मुड़ रहा है, बस इसके ऊपर जितने भी दाएं बाएं होंगे वो हमारे सारे कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे सॉल्व करेंगे। तो ये दोस्तों हो गए हमारे टाइप फर्स्ट के क्वेश्चन। ठीक है, अब दोस्तों हम चलते हैं टाइप सेकंड। ठीक है, अब चलते हैं टाइप सेकंड। तो टाइप फर्स्ट देखा आपने, बहुत ही सिंपल था। क्या था, हमें जो है इनिशियल डायरेक्शन दी गई थी और हमसे लास्ट डायरेक्शन पूछी गई थी, यानी हमें प्रारंभिक दिशा दी गई थी और हमें जो है आखिरी दिशा उसकी बतानी थी कि अब वह व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है या व्यक्ति का मुख किस दिशा में है। ठीक है, तो ये हमारा टाइप फर्स्ट था। अब हम देखते हैं टाइप सेकंड। ठीक है, अब देखिए टाइप सेकंड से क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो टाइप सेकंड का देखिए क्वेश्चन आपकी जो है स्क्रीन पर आ रहा होगा।
तो टाइप सेकंड का क्वेश्चन देखिए क्या है कि यदि कोई व्यक्ति 100 मीटर दूरी चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है और 50 मीटर चलता है, फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, अंत में वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है, यदि अब वह उत्तर दिशा की ओर बढ़ रहा है तो उसने कौन सी दिशा में चलना प्रारंभ किया था? ठीक है, कौन सी दिशा में चलना प्रारंभ किया था। अब दोस्तों ये है हमारा टाइप सेकंड। देखिए टाइप सेकंड और टाइप फर्स्ट में आपका क्या डिफरेंस था, टाइप सेकंड और टाइप फर्स्ट में क्या डिफरेंस था। तो देखिए टाइप फर्स्ट जो था हमारा, वहाँ क्या था, हमें प्रारंभिक दिशा दी जाती थी कि व्यक्ति जो है उत्तर दिशा में जा रहा है और हमें जो है अंतिम दिशा निकालनी होती थी कि व्यक्ति किस दिशा में अब जा रहा है या व्यक्ति का मुख किस दिशा में जा रहा है, किस दिशा में है। ठीक है, ये था टाइप फर्स्ट। लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्या है, यहाँ पे हमें प्रारंभिक दिशा नहीं पता कि व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था। यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है कि यदि कोई व्यक्ति 100 मीटर दूरी चलने के बाद, यानी वो 100 मीटर दूरी चल रहा है लेकिन किधर चल रहा है ये नहीं पता हमको, ईस्ट चल रहा है, वेस्ट चल रहा है, नॉर्थ चल रहा है या साउथ चल रहा है, हमें नहीं पता। ठीक है, यानी यहाँ पर हमको प्रारंभिक दिशा नहीं पता होगी, हमें जो है लास्ट डायरेक्शन बताई जाएगी कि अब वह व्यक्ति जो है इस दिशा में जा रहा है। जैसे कि इस क्वेश्चन में दिया गया है कि अब वह उत्तर दिशा की ओर जा रहा है। ठीक है, यानी हमें लास्ट डायरेक्शन दी गई है और हमसे पूछा क्या गया है कि व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था। ठीक है, तो ये है डिफरेंस हमारा टाइप फर्स्ट और टाइप सेकंड में। तो अब देखिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं पहले। तो देखिए व्यक्ति ने जो है, कोई व्यक्ति 100 मीटर दूरी चलने के बाद, अब वो 100 मीटर किधर चल रहा था हमें नहीं पता, हम उसको किधर भी 100 मीटर चला दें, इधर चला दें, ऊपर चला दें, दाएँ बाएं चला दें या नीचे चला दें, किधर भी चला दें हमारी मर्जी। ठीक है, तो हमने इसको ऊपर चला दिया 100 मीटर। ठीक है, हमने इसको 100 मीटर ऊपर चला दिया, ठीक है, उत्तर दिशा में। अब वह दाएं मुड़ता है यहाँ से। अब इसका दायां दोस्तों क्या होगा, घड़ी की दिशा, घड़ी की दिशा इसकी ये होगी, तो ये घड़ी की दिशा में मुड़ता है और कितना चलता है, ये चलता है 50 मीटर। ठीक है, 50 मीटर। अब दोस्तों यहाँ से फिर वह दाएं मुड़ता है और कितना चलता है, 100 मीटर। अब यहाँ से फिर दाएं मुड़ेगा, ये इसका दायां, ये इसका बायां। ठीक है, तो दायां घड़ी की दिशा में मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, 100 मीटर चलता है। ठीक है, अब यहाँ से वो क्या करता है, अंत में वह बाएं मुड़ता है। ठीक है, अंत में वह बाएं मुड़ता है। अब इसका बायां क्या होगा, देखिए घड़ी की विपरीत दिशा, तो ये इसकी है घड़ी की विपरीत दिशा और ये इसकी है घड़ी की दिशा। तो घड़ी की विपरीत दिशा यानी बाएं मुड़ता है और कितना चलता है, 20 मीटर। ठीक है, 20 मीटर। अब हमें यहाँ पर दिया गया है कि ये जो दिशा है ये किस कौन सी दिशा है, उत्तर दिशा। ठीक है, ये दिशा हमको बताई गई है कि ये उत्तर दिशा है, नॉर्थ दिशा। ठीक है, व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में। तो हमसे पूछा गया है कि व्यक्ति ने जो है चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था। ठीक है, व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था। तो ये हमारा फिगर कुछ इस तरीके से बनेगा। अब देखिए यहाँ पे हम डायरेक्शन कैसे निकालेंगे। देखिए व्यक्ति ने जो है चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, इस दिशा में, ये वाली दिशा थी हमारी। अच्छा, व्यक्ति जा किस दिशा में रहा है, इस दिशा में, ये दिशा में जा रहा है। और ये दिशा कौन सी है, इन्होंने बताया उत्तर। ठीक है, ये कौन सी दिशा है, उत्तर। तो देखिए इस दिशा को हम कैसे निकालेंगे। अगर हम दोस्तों इस वाली दिशा की बात करें, ये वाली डायरेक्शन, तो ये डायरेक्शन इस डायरेक्शन के से किस एंगल पर है, कितने कितने किस एंगल पर है या मतलब किस दिशा में है। तो देखिए ये दिशा जो है इस दिशा से, ये वाली दिशा इस दिशा से 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज यानी घड़ी की विपरीत दिशा में है, एंटी क्लॉकवाइज यानी वामावर्त दिशा में है। देखिए यही तो होगी घड़ी की विपरीत दिशा और ये होगी घड़ी की दिशा। तो यानी ये दूरी हमें पता लगानी थी, तो हमने देख लिया कि ये इस दूरी से ये जो दूरी है ये किस दिशा में है, तो ये कैसी थी, 90 डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा में। तो देखिए हमें करना क्या है, उत्तर का हमें 90 डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा का पता लगाना है, कौन सा जो है दिशा आएगी। तो ये है उत्तर हमारा, और यहाँ से 90 डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा यानी 90 डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा क्या हो जाएगी, पश्चिम। ठीक है, क्या हो जाएगी, पश्चिम। तो दोस्तों यानी व्यक्ति ने जो है चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, पश्चिम दिशा में चलना प्रारंभ किया था। ठीक है, व्यक्ति ने चलना पश्चिम दिशा में प्रारंभ किया था। ठीक है, तो इस इसको देखिए एक तरीके से और लगा सकते हैं आप, जैसे ये दिशा कौन सी इन्होंने बताई, उत्तर, और अगर हम इस दिशा में देखें तो उत्तर कहाँ है, ऊपर की तरफ। ठीक है, ऊपर की तरफ। अच्छा हमें करना क्या है, इस उत्तर को हमें ऐसे घुमा दें कि ये उत्तर जो है ऐसे लेट जाए। ठीक है, उत्तर इस तरीके से हो जाए ये उत्तर। तो आप ये बताइए कि इस फिगर को जब हम घुमाएंगे तो सिर्फ उत्तर ही घूमेगा या सारी डायरेक्शन घूम जाएंगी? हैं, सारी डायरेक्शन घूम जाएंगी ना। जैसे ही हम उत्तर को 90 डिग्री घुमाएंगे, ये 90 डिग्री घुमाकर ही तो इसको इस दिशा में लाएंगे। तो जैसे ही उत्तर को हम 90 डिग्री घुमाएंगे तो सारी दिशाएं जो हैं वो 90 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घूम जाएंगी। भाई उत्तर को हम घड़ी की दिशा में ही तो 90 डिग्री घुमाएंगे, तभी तो ये उत्तर लेट जाएगा, है ना, तभी तो उत्तर लेट जाएगा। अब जैसे ही इसको हम 90 डिग्री घुमाएंगे सभी दिशाएं जो है 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घूम जाएंगी। अब देखिए ये है पश्चिम, तो जैसे ही हमने इसको घुमाया तो ये पश्चिम दिशा कहाँ पहुंच जाएगी, ये ऊपर पहुंच जाएगी। ठीक है, ये ऊपर पहुंच जाएगी। और व्यक्ति ने चलना भी किस दिशा में प्रारंभ किया था, इसी दिशा में, यानी ये दिशा दोस्तों कौन सी बन जाएगी हमारी, पश्चिम। ये भी दिशा क्या है हमारी, पश्चिम। ठीक है, समझ में आया? तो समझ में आया तो ठीक, नहीं समझ में आया तो ठीक। ठीक है, क्योंकि हमको जो है इसको ऐसे नहीं करना है, हम कैसे करेंगे अपनी 5G speed से। ठीक है, 5G speed से। अब देखिए इसी क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर जो है हमें इनिशियल डायरेक्शन नहीं पता थी कि व्यक्ति जो है किस दिशा में जा रहा है, व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है हमें नहीं पता। ठीक है, वो पहले क्या मुड़ता है, दाएं यानी राइट मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है और अंत में वह लेफ्ट मुड़ता है। और अब फाइनली वो किस दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में। ठीक है, अब वह उत्तर दिशा में जा रहा है। तो दोस्तों हमने आपको क्या बताया, हमने आपको बताया कि जितने लेफ्ट है उतने राइट कैंसिल हो जाएंगे, लेफ्ट राइट कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन बस यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि अगर आपका राइट बचा है तो आप उसको लेफ्ट बना देंगे। ठीक है, अगर राइट बचा है तो आप उसको लेफ्ट बना देंगे, अगर लेफ्ट बचा है तो आप उसको राइट बना देंगे, तब आप अपना आंसर देंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर राइट बचा है यानी हमारा दायां बचा है, तो इसको हम बना देंगे बायां यानी लेफ्ट।
ठीक है, इसको हम क्या बना देंगे, लेफ्ट, क्योंकि यहाँ से देखिए हम विपरीत दिशा में जा रहे हैं। ठीक है, हम विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो जो भी हमारी दिशा बचेगी राइट या लेफ्ट, उसको क्या करेंगे हम, बदल देंगे। ठीक, राइट है तो लेफ्ट बना देंगे, लेफ्ट है तो राइट बना देंगे। अब देखिए ये हमारा ये लेफ्ट बचा है तो उत्तर का क्या निकाल लेंगे हम, लेफ्ट, यानी नॉर्थ का लेफ्ट। तो देखिए नॉर्थ का लेफ्ट क्या होता है, घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री, तो घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री क्या आ जाएगा हमारा, पश्चिम। ठीक है, तो यानी व्यक्ति ने किस दिशा में चलना प्रारंभ किया, पश्चिम दिशा में। ठीक है, तो ये हमारा हो गया फाइव जी स्पीड। ठीक है, तो आपको जो है इसी तरीके से सॉल्व करना है, ना कि इस तरीके से। ठीक है, ये तरीका यूज नहीं करना है, यही तरीका आपको यूज करना है। ठीक है, तो यहाँ से आप दो दो सेकंड में जो है अपने आंसर दे सकते हैं। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को आप समझ गए। अब हम इसी टाइप के कुछ और क्वेश्चन ले लेते हैं टाइप सेकंड के। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन टाइप सेकंड का है हमारा। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया गया है, question number two. Question number two दिया गया है कि एक व्यक्ति जो है सीधा चल रहा है, जा रहा है, कहीं भी जा रहा है, वह राइट मुड़ता है, राइट मुड़ता है, राइट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है, एंड then फिर लास्ट में राइट मुड़ता है। अब जो है वह व्यक्ति कहाँ जा रहा है, वह व्यक्ति जो है जा रहा है पश्चिम दिशा में। ठीक है, अब वह व्यक्ति पश्चिम दिशा में जा रहा है, तो बताइए उस व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था। ठीक है, तो हमने क्या बताया, जितने राइट उतने लेफ्ट कैंसिल हो जाएंगे। देखिए एक लेफ्ट एक राइट कैंसिल, एक लेफ्ट एक राइट कैंसिल। अब यहाँ हमारे बचे क्या, दो राइट यानी दो दाएं बचे हैं। ठीक है, तो दो दाएं क्या बन जाएंगे हमारे, दो बाएं। ठीक है, राइट को लेफ्ट में बदल देंगे, हमने क्या बताया, राइट को लेफ्ट में बदल देंगे, तो बचे हमारे दो बाएं। और हमने अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया था कि दो दाएं या दो बाएं का मतलब क्या होता है, दो दाएं या दो बाएं का मतलब क्या होता है, अपोजिट डायरेक्शन, यानी व्यक्ति जिस दिशा में चल रहा है वो कहाँ चले जाएगा, उसकी अपोजिट डायरेक्शन में। ठीक है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में। तो इसने कहाँ चलना स्टार्ट किया था, पश्चिम में, पश्चिम में चलना स्टार्ट किया था, तो ये कहाँ पहुंच जाएगा, पूरब में। ठीक है, ये पूरब में पहुंच जाएगा। अब देखिए दो लेफ्ट इसको लेने थे, तो दो लेफ्ट लेंगे तो ये कैसे लेफ्ट लेगा, पहला लेफ्ट लेगा तो ये कहाँ पहुंच जाएगा, दक्षिण में, दूसरा लेफ्ट लेगा तो ये कहाँ पहुंच जाएगा, पूरब में। ठीक है, तो इसने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, पूरब दिशा में। ठीक है, पूरब दिशा में। तो यहाँ और हमें कुछ भी नया नहीं सीखना है, बस इतना ही यहाँ पे हमें करना है कि जो भी डायरेक्शन हमारी बच जाए, दाएं या बाएं, उसको क्या करेंगे हम, उसको जो है उसका विपरीत लिख देंगे। अगर दायां है तो बायां बना देंगे, बायां है तो दायां बना देंगे। ठीक है, बस हमें यही करना है। और पश्चिम जहाँ पे दिया गया है यहीं से हम जो है दो लेफ्ट आए गए तो यहाँ पे पश्चिम से हम दो बाएं मुड़ जाएंगे सिंपल। ठीक है, बस इतना करना है आपको। तो ये टाइप आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे।
ठीक, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसका, क्वेश्चन नंबर तीन। अब देखिए ज़्यादा क्वेश्चन इसके करने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आप जो है मेथड को समझ गए कि कैसे इस क्वेश्चन को करना है आपको, ठीक है। अब देखिए एक व्यक्ति जो है किसी दिशा में जा रहा है, हमें नहीं पता, वो लेफ्ट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है, देन लास्ट में राइट मुड़ता है, और अब वह जा रहा है उत्तर पूर्व दिशा में, ठीक। अब वह जा रहा है उत्तर पूर्व यानी नॉर्थ ईस्ट दिशा में, ठीक है। तो हमें निकालना है कि अब वह व्यक्ति किस दिशा में, सॉरी एक जो है एक स्टेप और बढ़ा देते हैं लेफ्ट का, ठीक है। अब बताना है आपको वो व्यक्ति किस दिशा में जा रहा था, चलना उसने किस दिशा में प्रारंभ किया था। तो देखिए एक राइट एक लेफ्ट कैंसिल, ठीक, बचे क्या हमारे तीन लेफ्ट, और तीन लेफ्ट का मतलब क्या हो जाएगा, तीनों लेफ्ट बन जाएंगे तीन राइट, ठीक है। तीनों लेफ्ट क्या बन जाएंगे, तीन राइट, और तीन राइट का मतलब हमने आपको बताया था कि तीन राइट मुड़िए या चाहे एक लेफ्ट मुड़ जाइए, बात वही है, ठीक है। तो उत्तर पूर्व से एक लेफ्ट यानी एक बायां मुड़ेंगे। उत्तर पूर्व कहाँ है हमारा, यहाँ पर, और इसका एक बायां यानी घड़ी की विपरीत दिशा में हमें घूमना है, तो कहाँ पहुंच जाएंगे, पश्चिम उत्तर, यानी उत्तर पश्चिम या पश्चिम उत्तर उसको बोल दीजिए। तो व्यक्ति ने चलना किस दिशा में प्रारंभ किया था, उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है, उत्तर पश्चिम दिशा में। तो ये दोस्तों इसका हो गया आंसर, ठीक है। अब ये दोस्तों आप टाइप फर्स्ट और टाइप सेकंड को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो दोस्तों आज की क्लास यहीं पे रखते हैं, और वैसे भी क्लास जो है काफ़ी लंबी हो गई है, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में जिसमें हम डिस्कस करेंगे इसके जो बचे हुए टाइप है हमारे। तो दोस्तों क्लास कैसी लगी आपको जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर पसंद आई हो क्लास तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस क्लास को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।